पूने से नागपूर की ओर जा रही शिवशाही बस क्रमांक एमेस शुन्य छे बी डबल्यू शुन्य नौ शुन्य तीन जैसी बढ़नेरा पुलिस टेशन के पास पहुची थी कि तभी अचानक बस के निशले हिस्से में आग लग गई बस चालक को इस बात का एसास हुआ तो बस चालक ने तुरन थी बस को बढ़नेरा पुलिस टेशन के सामने मुख्य सड़क पर खड़ा कर दिया और वह उतर कर बाहर आया तो उसने पाया बस के निशले हिस्से में आग लग चुकी थी और यह आग देखते ही देखते निशले बस के अंदरूनी भाग में भी फैल गई और बस के दोनों टायरों को भी आग लग गई थी बस चालक ने सतरकता दिखाते हुए तुरन थी बस में सवार यात्रियों को बाहर निकाला इस घटना की जानकारी जैसे ही बढ़नेरा पुलिस टेशन के वरिष्ट पुलिस निरि देर हो चुकी थी आग ने बस को पूरी तरीके से अपनी चपेट में ले लिया था लेकिन एक बात समस्से परे है कि आखिर शिव शाही में निशले भाग में ऐसी कौन से उकरन लगे थे जिसके चलते यह आग लगी और इस आग ने बस के अंदरूनी भाग सही टायरों को अपनी चपेट में ले लिया अगनी शमन डल के कर्मचारियों ने ततपरता दिखाते हुए मुख्य सडक पर ही आग भुजाने का कारिया शुरू किया और करिब आदे घंटे की कड़ी मेनत मशकत करके बस में लगी आग पर काबू पाया गया बस चालक राजेंद्र लसुनकर से जब इस संदर्भा में बात की गई तो उनकी तबियत खराब होने के चलते उन्होंने कुछ भी जानकारी नहीं दी लेकिन समय पर अगनी शमन के पहुशने के चलते एक बड़ी अन्होनी होने से टल गई वैसे भी इन दोनों लाल परी और शिवशाही बसों के हालात बड़े ही दैनिय हैं आये दिन जगा जगा पर आपको लाल परी और शिवशाही बसे नादुरूस्त खड़ी नजर आती है अब न जाने राज्य सरकार लालपरी और शिवशाही बसेस बचाने के लिए क्या आर्थिक मदद करती है क्योंकि महाराष्ट की आनबानशान एक समय में लालपरी ही हुआ करती थी जिसे हजारों नहीं लाखो यातरी एक गाउ से दुसरे गाउ की और सुरक्षित यातरा के लिए महाराष्ट राज्य परिवहन की लालपरी को ही पसंद करते थी लेकिन अब उनकी जगद धीरे धीरे नीजी लगजरी बसों ने ले ली हैं बढ़नेरा पूलिस स्टेशन में इस घटना के संदर्भा में मामला दर्श किया गया है एवं आगे मामले की जाच वरिष्ट पूलिस नीरिक शक चोहान के मार्गदर्शन में की जा रही है शोयब खान के साथ साबिर हुसेन विदर्वनियूस बढ़नेरा